अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपके साथ मोहम्मद नईम सफदर। कुछ अर्सा पहले मैं अपनी पर्सनल वजूहात की वजह से वीडियोस नहीं बना सका। अब मैंने ये सिलसिला दोबारा शुरू किया है। तो चलिए चलते हैं आज के हमारे टॉपिक की तरफ। आज का हमारा टॉपिक है Early Retirement. Early Retirement क्या होती है, कैसे Early Retirement का गोल सेट किया जाता है और क्यों लोग Early Retirement लेना चाहते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि Retirement क्या होती है। आमतौर पर हम देखते हैं जो लोग गवर्नमेंट सेक्टर में काम करते हैं, 20 साल या 25 साल की सर्विस के बाद वो लोग रिटायर होते हैं। अगर एक शख्स 20 साल की उम्र में गवर्नमेंट में जॉब शुरू करता है तो 25 साल के बाद वो तकरीबन 45-50 के करीब होता है और उस वक़्त वो रिटायर होता है। और जब वो रिटायर होता है तो गवर्नमेंट की तरफ से उसको Pension मिलती है और उस Pension में बाद दफ़ा लमसम होता है और बाद दफ़ा मंथली होता है। इससे मुराद ये है कि मंथली उनको गवर्नमेंट की तरफ से कुछ पैसा मिलता है जिससे उनका गुज़र बसर या घर का जो सिलसिला है वो चलता है। लेकिन जो लोग प्राइवेट सेक्टर में काम करते हैं उनको कोई Pension नहीं मिलती, उनको लमसम कुछ अमाउंट मिलती है जिसको एंड ऑफ सर्विस बेनिफिट बोलते हैं। उसके अलावा उनको कंटिन्यूली उनकी सर्विस के बाद कंपनी की तरफ से पैसा नहीं मिलता, जिसकी वजह से बहुत सारे लोग अब इस तरफ आ रहे हैं कि वो अपनी Retirement खुद प्लान करते हैं। आज के टॉपिक में हम देखेंगे कि Early Retirement का मंसूबा कैसे बनाते हैं और कैसे उसको अचीव करते हैं। आजकल लोग Early Retirement को पसंद करते हैं। कुछ लोग 50 साल की उम्र में रिटायर होना पसंद करते हैं, कुछ लोग ये सोचते हैं कि वो 40 से 50 साल की उम्र में रिटायर हो जाएं और कुछ लोग 30 से 40 के दरमियान में रिटायर हो रहे हैं। बल्कि आजकल तो ऐसा है कि 30 से कम उम्र में भी लोग रिटायर हो रहे हैं। यहाँ पर Retirement का मकसद ये नहीं कि उन्होंने 20 साल 25 साल सर्विस कर ली है और उसके बाद वो रिटायर हो रहे हैं। यहाँ पे उनकी Retirement का मकसद ये है कि वो फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट हो जाते हैं। फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट से मुराद ये है कि उनका जितना माहाना खर्च है वो उनके इन्वेस्टमेंट से, वो उनकी किसी जगह पे बिज़नेस से या किसी और जगह से उनको उतना पैसा मिल रहा है जितना उनके मंथली Expenses हैं। It means कि अब उनको काम करना, उनके लिए काम करना एक मजबूरी नहीं है। और जब वो इस पोजीशन पर पहुंच जाते हैं तो जो वो चाहते हैं वो करते हैं। अदरवाइज़ बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि जो जॉब्स कर रहे होते हैं या जॉब सेक्टर में होते हैं तो जॉब उनको पसंद नहीं होती, लेकिन उसके बावजूद वो कर रहे होते हैं क्योंकि उनकी मजबूरी होती है कि उनका गुज़र बसर उसके बगैर नहीं होता। जो लोग फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट हो जाते हैं उनको इस चीज़ का बहुत ज़्यादा ख्याल होता है कि वो जॉब को पसंद करते हैं या नहीं करते। उनके पास चॉइस आ जाती है, उनके पास चॉइस आ जाती है कि वो इनकार करें कि हम ये जॉब पसंद नहीं करते, हम नहीं करना चाहते, क्योंकि अगर वो इनकार करेंगे तो it means उनके पास ऑल्टरनेटिव है, उनका सोर्स ऑफ Income है जहाँ से उनको कुछ आमदन आ रही है। तो इसलिए बहुत सारे लोग अब फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट और Retire Early के बारे में सोचते हैं। अब हम बात करेंगे कि Early Retirement के लिए अपना जो नंबर है वो कैसे सेट करें। इससे मुराद ये है कि आप, आप कितना पैसा आपके पास हो जो आप समझते हैं कि सफिशेंट है हमें अपनी Retirement लाइफ गुजारने के लिए। ये वो नंबर होगा जिससे आप अपने माहाना अखराजात आसानी से निकाल सकते हैं। इस नंबर को निकालने के लिए माहिरीन की, एक्सपर्ट्स की राय ये है कि आप सबसे पहले अपना माहाना ख़र्चा कैलकुलेट करें। माहाना ख़र्चा उस वक़्त का जिस वक़्त आप रिटायर होना चाह रहे हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, आप रिटायर होना चाह रहे हैं at the age of forty, तो इस वक्त आपकी उम्र जो है वो बीस साल पच्चीस साल है और आप चाह रहे हैं कि आप पंद्रह या बीस साल के बाद रिटायर हों, तो आपके पास कितना पैसा होना चाहिए कि आप इजीली अपना जो रिमेनिंग लाइफ है, जो बाकी की लाइफ है, उसको without any tension financial independence के साथ आप गुजार सकें। तो वो नंबर कैलकुलेट करने के लिए आपको ये देखना है कि आप जिस वक्त रिटायर हो रहे हैं at the age of forty five या फिफ्टी, उस वक्त आपका माहाना ख़र्चा कितना होगा। इस कैलकुलेशन को आसान रखने के लिए हमने इसके अंदर इन्फ्लेशन, महंगाई की शरह और दूसरी चीज़ें या दूसरे फैक्टर इसमें नहीं डाले। जी, मिसाल के तौर पर एक शख्स का माहाना ख़र्चा पचास हज़ार है तो उसका एक साल का ख़र्चा छः लाख होगा। एक्सपर्ट्स का मानना है कि इस छः लाख को अगर पच्चीस से मल्टीप्लाई करें तो वो टारगेट फिगर आ जाएगा, तो वो बनता है डेढ़ करोड़। इसको पच्चीस से मल्टीप्लाई करने की एक वजह यह भी है कि जो फिगर आएगा, जैसे डेढ़ करोड़ है, अगर वो शख्स कोई काम ना भी करे तो सिंपली बैंक के अंदर वो उस अमाउंट को रखे तो बैंक एटलीस्ट उसको चार परसेंट पर ईयर दे देता, जिससे उसका महीने का पचास हज़ार बैंक से उसको मिल जाएगा। इसके अलावा अगर वो शख्स इस डेढ़ करोड़ को किसी जगह पर इन्वेस्ट करता है तो इसको इससे ज़्यादा पचास हज़ार से ज़्यादा भी मिल सकते हैं। ये अब डिपेंड करता है कि वो शख्स कहाँ इन्वेस्ट करता है और कितना करता है। अगर वो शख्स किसी जगह पर इन्वेस्ट ना भी करे तो एटलीस्ट बैंक से उसको इतना मिल जाता है जिससे उसका घर का ख़र्चा आराम से चलता, जिसकी वजह से उसको अब कोई परेशानी नहीं है या कोई परेशानी नहीं होगी कि मेरा सोर्स ऑफ Income क्या है या कहाँ से मुझे Income आएगी जिससे मैं अपना गुजारा करूँगा। अब बात करते हैं ये जो टारगेट है इसको अचीव कैसे करना है। फॉर एग्ज़ाम्पल ये टारगेट है डेढ़ करोड़ का, तो इसको अचीव करने के लिए सबसे पहले जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है डिसिप्लिन। आपको डिसिप्लिन को फॉलो करना है। डिसिप्लिन को फॉलो करने से मुराद ये है कि आपको परमानेंट एंड रेगुलर बेसिस पे आपको Saving करनी है। इसके लिए जो फार्मूला है, जो आसान सा फार्मूला है, वो है income minus expenses is equal to saving. इसका मतलब ये है कि इसमें तीन चीज़ें शामिल हैं, इसमें Income शामिल है, इसमें Expenses शामिल है और उसके बाद जो बचेगा वो आपकी Saving है। Income से मुराद आपकी आमदन है। इसके बाद दूसरा पार्ट आता है Expenses का, कि आप अपने Expenses को कम करें, लेकिन जो परमानेंट Expenses हैं या जो रेगुलर Expenses हैं उनको एक शख्स एक लिमिट तक कम कर सकता है, उससे ज़्यादा नहीं कम किए जा सकते। तीसरा पार्ट आता है Saving का। आपकी आमदन में से अखराजात निकलेंगे, उसके बाद जो बचेगा वो आपकी Saving होगी। इसके लिए इम्पॉर्टेंट ये है कि आप रेगुलरली उसको सेव करें और इन्वेस्ट करें। जी, तो अभी हमने देखा Early Retirement का टारगेट कैसे सेट करते हैं और उसको कैसे अचीव करते हैं। आज की video में बस इतना ही। इंशाल्लाह फिर हाज़िर हूँगा एक नई video के साथ। अगर आपको हमारी वीडियोज़ अच्छी लगी तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार करें। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।